तो आपने 233 फॉर 7 कर लिया था न्यूजीलैंड को, आपके 46 रन बने थे। अगर आप जल्दी रोक लेते आप जीत जाते मैच, है ना भाई। अगर आप 200 की लीड पे उनको रोक लेते, आपने 400 कुछ बनाया था, 400, 460 प्लस 462 पे पहुंचे थे आप, तो आप 250 300 की लीड तो हम भी बोल रहे थे कि भाई आप you can make a match out of it. हालांकि अब तो लग रहा है 250 भी मार देते, वो अलग बात है। लेकिन आपने वहां पे Ashwin जी को देके लॉलीपॉप पे छक्के पड़ रहे हैं, वो लॉलीपॉप पे इतने छक्के मार गया सऊदी, इतने छक्के मार गया, साथ में सऊदी मार रहा है, साथ में उसके दूसरा कौन था, रचिन रविंद्रा, वो सौ मार गया, इतना मारा।
यूट्यूब बना दिया।
ऐश की बात आज करेंगे, ऐश की बात। उसके बाद ROHIT SHARMA ने बोला मुझसे मत करियो बात, मुझसे पूरे टेस्ट मैच में बात मत करियो भाई, एंड तक देख लो, सेकंड इनिंग में ओवर नहीं दिया Ashwin को। जब मैच खत्म हो गया ना, उसने बोला चला तेरे तेरी भी थोड़ी इज्जत रख लूं, कर ले ओवर कर ले, मैच खत्म, ऐश की बात। अब मैंने हिंदी में चैनल खोला है, अब मैं असमी में चैनल खोलेगा, उसके बाद मैं तेलुगु में चैनल खोलेगा, मैं हर लैंग्वेज में चैनल खोलेगा, मेक्सिको में जाके भी मैं चैनल खोलेगा, आपके साथ बैठ के मैं बातें करेगा, आपको ऐश की बात बताएगा।
ऐश ही है,
मुंबई इंडियंस में कौन रिटेन हो रहा है, यहाँ पर दिल्ली कैपिटल में कौन रिटेन हो रहा है, ROHIT SHARMA कितने में बिक रहा है, अबे बॉलिंग कौन कराएगा, ऐश की बात, छक्के खाया जा रहा है, खत्म हो गया वहां पे।
ऐश
अच्छा चलो हम बॉलर्स को भी कितना बोल लेंगे भाई, जब तुम 46 पे ऑल आउट हो गए, जब तुम 100 रन का टारगेट दोगे, कल सरफराज खान आके देखिए 100 रन आसान नहीं होंगे, देखिए मैं आपको बता रहा हूं 100 रन आसान नहीं होंगे दोस्तों। इस पिच के ऊपर I think turn हो रहा है, कट हो रहा है, स्विंग हो रहा है, फट रहा है, विस्फोट हो रहा है, 100 रन आसान नहीं होंगे। दो विकेट गई है मर मरा के, आठ विकेट के साथ चेज हो गया है और सौ रन आसान नहीं होंगे। बीस ओवर में चेज कर दिया भाई, लंच भी नहीं हुआ, उन्होंने बस्ते पैक कर लिए कि भाई वहीं पर करेंगे लंच, अब चलो आप पुणे में करेंगे लंच, निकलो यहां से, हो गया इनके, क्या इनकी शक्लें देखनी है, फेल दिए, पेल दिया इनको।
एक सेशन में
सौ रन मुश्किल होंगे, आठ विकेट से वो जीत गए, इनिंग्स डिफीट ही है यार ये, ये तुम सोच रहे हो इनिंग्स डिफीट, इनिंग्स डिफीट ही है ये, क्या बचा लिया तुमने। तो ऐश की बात को तो समझा दिया जी अपना, उन्होंने हाथ ही जोड़ लिया। ROHIT SHARMA ने खुद ही उसकी शक्ल ही नहीं देखी उसने, ROHIT SHARMA ने उसके बाद जो ये 108 थे, ऐश देख रहा है इधर, मुझे कब बुलाएगा भाई, उसने बोला यार वो बाउंड्री पे खड़ा हो जा और तेरे पास के कैच कुछ चले जा तो मरवा दे, इसको छुपाया फील्ड में, एक गई भी थी वो डाइव मार के पकड़ी है बड़ी मुश्किल से, शुक्र है हड्डियां पसलियां सलामत है, ऐश की बात हो गई वहां पे।
उसकी बात नहीं होगी।
अच्छा लेकिन मैं जैसे बोल रहा था, बॉलर्स करें, करेंगे कि क्या करेंगे बेचारे। पहली इनिंग में तुम्हारे सूरमाओं ने बनाए 46। एक बात बताओ, ये 46 वाली पिच थी,
हंड्रेड परसेंट नहीं।
कोई प्रॉब्लम हुई है न्यूजीलैंड को?
तुम्हारे बुमराह जी ने आके जो है थोड़ी बहुत जान मारी है। DSP SIRAJ तो खुद ही गिरफ्तार हुआ हुआ था। DSP SIRAJ को तो कीवीज ने थाने में बंद करके मारा है, उसको पकड़ लिया। पहली इनिंग में जो सिराज के छक्के पड़े हैं, IPL की याद आ गई, जिस तरीके से सिराज जो IPL में मरवाता है आरसीबी को, वही चीज हुई थी।
सऊदी ने मारा,
तो DSP SIRAJ को तो चारों तरफ से खुद पुलिस ने घेर लिया था भाई। उसको तो बोल रहे थे कि हाथ ऊपर कर लो, आ गई है पुलिस। वो तो हमेशा लेट आता है, उसको तो भाई मार मार के परखच्चे उड़ा दिए DSP SIRAJ के।
ढंग से पिटूंगा।
DSP SIRAJ ने एक विकेट लिया वैसे, अच्छा पहली इनिंग में शायद एक विकेट ली थी, पहली इनिंग में शायद एक विकेट ली थी।
<laughs> ठीक है,
उसको तो दे छक्के पे छक्के सऊदी मार। अब सऊदी Ashwin को छक्के मार रहा है, सऊदी सिराज को छक्के मार रहा है,
पुल
और सिराज आके डेविन कॉनवे की स्लेजिंग कर रहा है। किस मुंह से तू बोलता है यार, मुझे तो ये समझ नहीं आती, किस मुंह से तू बोलता है। हर बच्चा बच्चा तेरे को आके पेल के चले जाता है, तू बोलता किस मुंह से है वैसे?
साढ़े आठ, Kuldeep
DSP SIRaj, I am DSP, ढंग से पिटूंगा सिराज। कुलदीप ने तो फिर भी ठीक हो यार, कुलदीप तीन ओवर छब्बीस, क्या बकवास है यार ये, तीन ओवर छब्बीस रन।
को बहुत मारा है यार उसको।
अच्छा अगर आप शुरुआत से शुरू करें, ठीक है, मैं बहुत, मैंने उस दिन भी तारीफ करी, ROHIT SHARMA ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, I loved it. ROHIT SHARMA ने जिस तरीके से हेड ऑन लिया सवालों को कि चलाओ तलवार और हम एक दिन बुरा हो जाता है और यार प्लान हमारे वर्क नहीं करे, हम 46 पे ऑल आउट हो गए, मैंने पिच रीड ठीक नहीं करी, मैंने गलत टीम खिलाई, मेरी गलती है, सारी जिम्मेदारी उन्होंने ली। I loved it. उन्होंने प्लान भी बताया कि न्यूजीलैंड को जल्दी आउट करेंगे, सेकंड इनिंग्स में बड़ा स्कोर करेंगे और थर्ड इनिंग में पकड़ने की कोशिश करेंगे। न्यूजीलैंड को आप बड़ा स्कोर करने से रोक नहीं पाए, पहले तो 233 फॉर 7 से 402 पड़वा दिए वहां पे ROHIT SHARMA, क्योंकि ऐश की बात हो गई थी तो बात ही नहीं हो पाई उसके बाद, तो वहां पे पिटे आप।
ऐश हो गया।
उसके बाद जब अच्छी खासी लीड ले रहे थे, just before you were taking the lead collapse हो गया, है ना, सात विकेट खो दी पचास रन पे, वो भी आपका भंटाधार हो गया। फिर जब 107 पे आए तो आपको लगा चलो भाई थोड़ी फाइट मारते, पहले तो जान मार रहे थे, come on yes we can do it KOHLI, come on guys, don't worry, come on let's go, आएगी विकेट आएगी थोड़ी देर के बाद।
KOHLI खत्म कब होगा?
यार बारिश भी नहीं हो रही, क्या हो रहा है, खत्म करवा दो भाई, तो पुणे कब निकलना है यार, हो गया अब तो हो गया। गंभीर साहब बैठे हुए हैं, किस किस से हाथ मिलाना है हाथ मिला लेता हूँ, धोनी वाले इल्जाम ना लग जाए, हैं? कम से कम ये तो बोल दूं, अ-, अगली बार ये बोलने लायक हूं कि कम से कम हम हाथ मिला लेते हैं, हैं? तो वहां से भी निकल गए आप। तो ये, ये सारी चीजें आपने देखी, आपके सामने हुई। मेरे को बस ये लगता है कि अभी भी हिंदुस्तानी फैंस स्पेसिफिकली, एनालिस्ट, हम डिनाइल मोड में क्यों हैं? हम डिनाइल मोड में क्यों हैं? इमोशनल होना ठीक है भाई, इमोशनल एक अलग चीज है और कोई बड़ी बात नहीं, आप एक टेस्ट मैच हार चुके हो, but this was a historic test match, this was a historic test match. आपने अपने घर पर सबसे ह्यूमिलिएटिंग डिफीट है आपके लिए कि आप 46 पे ऑल आउट हो गए।
आप 46 पे ऑल आउट हो गए। ये गंभीर साहब, we want to be the team that can score 400 runs in a day and can bat for two days to save test match as well.
एक चालीस रन।
सर 46 पे ऑल आउट हो चुके हैं। हैं?
चार सौ।
क्या क्या सच बोल रहे हैं आप? अरे एक एक छक्के ने वर्ल्ड कप नहीं जिताया, लेकिन 46 रन ने मैच जरूर हरवा दिया। तो गंभीर साहब के पता क्या है, टेस्ट मैच शुरू होने से पहले ओवर कॉन्फिडेंस, एरोगेंस आपने दिखाई, कीवीज ने नहीं दिखाई। आपने किया अंडर एस्टिमेट। भाई ये बांग्लादेश के प्रोटेस्टर नहीं आए हुए उनके अपने पार्लियामेंट में पत्थर मार के। ये न्यूजीलैंड की एक बात आपको याद दिलाऊं, और शर्म अगर नहीं आ रही अभी आपको, केन विलियमसन तो खेला ही नहीं भाई, उन्होंने बिना केन विलियमसन के पेल दिया तुम्हें यार।
टॉम लेथम।
कोई शर्म है? मैं जैसे बोल रहा था हम डिनाइल मोड में क्यों हैं, हमारे आर्टिकल छप रहे हैं, best press conference ever by ROHIT SHARMA, what a captain, जिम्मेदारी ली, आगे आए, अपनी छाती पे गोली खाई ROHIT SHARMA ने, क्या बात है ROHIT SHARMA, तलवारें चला लो, नहीं झुकेंगे हम, कम ऑन इंडिया, तिरंगा उठा लो।
तलवार
अबे पेल पाल के वो निकल गए, 46 पे ऑल आउट करके हम यहां पे देशभक्ति की बातें कर रहे हैं। उसके बाद भी what a fight back, VIRAT unlucky, Rohit unlucky, Pant unlucky, we were fighting, KL RAHUL तो कभी रन नहीं बनाता, कोई बात नहीं गाइस, होएगा, 107 पे हम फाइट करेंगे। 20 ओवर में मार मार के तुम्हारे भरते बना के मैच खत्म कर दिया। अभी भी हम look at the bright side, look at the positive side. एक बार हुआ है 36 साल के बाद न्यूजीलैंड मैच जीती है इंडिया में। मैं जब बोल रहा हूं ना हिस्ट्री, 36 साल के बाद, कितने साल के बाद?
वाह।
36 साल के बाद न्यूजीलैंड ने टेस्ट मैच इंडिया में आके 36 इयर्स, कोई मजाक है? तुमने गाबा जीता था कुछ यही 36-35 साल के बाद, तो तुम कितनी बड़ी अचीवमेंट थी तुम्हारी। और तुमने तो गाबा जीता था, क्या फाइट हुई थी मैच में, ओ हो हो हो, लास्ट ओवर तक चला गया, ऋषभ पंत खेल रहा है, वॉशी खेल रहा है, वॉशी आउट हो गया, वो खेले जा रहा है सिराज के साथ, वो एंड में जाके जिताया और पागलपन हो गया। इन्होंने तो जीता, तुम्हें मार मार के भरता बना दिया घसीट घसीट के। 36 साल के बाद जीते, 8 विकेट से जीते, सीरीज का पहला मैच जीते, और तुम्हें एक मैसेज दिया है कि भाई अपने आप को चौधरी मत समझो कि तुम वर्ल्ड CRICKET के चौधरी बन गए हो, नहीं हो आप अभी।